सब्सक्राइब कीजिए yt guru support channel को और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिए और पाइए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Instagram अकाउंट पर मोबाइल नंबर कैसे चेंज करें, और अगर आप लोग Instagram पर Mobile Number Change कर रहे हैं और आपको OTP नहीं आ रहा है तो उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है ये भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप लोग भी अपने Instagram अकाउंट पर Mobile Number Change करना चाहते हैं, OTP के प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, तो फिर इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अपने Instagram अकाउंट पर Mobile Number Change करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने Instagram ऐप को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आ जाना है अपने Instagram प्रोफाइल पर। ओके, अब यहाँ पर आपको अपने प्रोफाइल के सबसे कोने में तीन लाइन दिख रहा होगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी, तो अब आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट सेंटर। अगर ये ऑप्शन नहीं आ रहा है तो अपने ऐप को एक बार अपडेट कर लीजिएगा। ओके, अब यहाँ पर आपको अकाउंट सेंटर पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप लोग अकाउंट सेंटर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा पर्सनल डिटेल्स। ओके, तो यहाँ पर अब आपको क्लिक कर लेना है। अब जैसे आप पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट इन्फो। यहाँ पर आपका ईमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट इन्फो पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर दिख जाएगा। तो अब आपको अगर अपना Mobile Number Change करना है तो सबसे पहले आपको इस वाले मोबाइल नंबर को डिलीट करना होगा जो आपने पहले से ही ऐड कर रखा है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले मैं इस नंबर को डिलीट कर देता हूँ। आप चाहें तो पहले नंबर ऐड करके बाद में भी इसको डिलीट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मेरे पास एक ही नंबर है तो पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर आपको नंबर पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिलीट नंबर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको दोबारा से डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपने अकाउंट का पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा, वरना आपका मोबाइल नंबर यहाँ से डिलीट नहीं होगा। तो यहाँ पर चलिए मैं अपने इस अकाउंट का पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। यहाँ पर उसके बाद आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप पासवर्ड डालकर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आपके Instagram अकाउंट से डिलीट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए मेरा मोबाइल नंबर डिलीट हो चुका है। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि नया नंबर कैसे ऐड करना है, यानी कि मोबाइल नंबर कैसे चेंज करना है। तो यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा ऐड न्यू कॉन्टैक्ट, इस पर अब आपको क्लिक कर लेना है। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सबसे ऊपर ऐड मोबाइल नंबर, तो अब आपको यहाँ पर ऐड मोबाइल नंबर पर क्लिक करना है।
अब यहाँ पर आपको अपना नया वाला मोबाइल नंबर एंटर कर लेना है। यहाँ पर एंटर मोबाइल नंबर पर क्लिक कीजिए और वो मोबाइल नंबर एंटर कर लीजिए जो आपको यहाँ पर लगाना है। तो यहाँ पर मैंने अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लिया है। अब देखिए मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद भी नेक्स्ट का ऑप्शन इनेबल नहीं हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा ऐसे नीचे आ जाइए। यहाँ पर आपको प्रोफाइल के ऑप्शन पर अब क्लिक कर लेना है। जैसे आप प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर अब आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर मैंने नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक तो कर लिया, लेकिन अब देखिए यहाँ पर OTP नहीं आ रहा है। ओके, तो यहीं पर बहुत सारे लोगों को परेशानी हो रही है, उनको OTP ही नहीं मिल रहा है। तो चलिए इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी मेरे पास है। तो अब आपको क्या करना है, इसको ऐसे बैक कर लेना है। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पर आपको ओपन कर लेना है अपना play store. Play store open करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है Instagram लाइट। ओके, आपको Instagram का लाइट वर्जन डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है, तो यहाँ पर मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर मेरा Instagram अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन है। तो यहाँ पर जैसे आप Instagram लाइट वर्जन डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना Instagram अकाउंट सबसे पहले लॉगिन कर लेना है। फिर यहाँ पर आपको आ जाना है प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर। जैसे आप प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर आएंगे तो यहाँ पर आपको देखिए एक ऑप्शन मिल जाएगा एडिट प्रोफाइल। अब आपको यहाँ पर एडिट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा पर्सनल इंफॉर्मेशन सेटिंग, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे आप पर्सनल इंफॉर्मेशन सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मोबाइल नंबर का, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको अपना वो मोबाइल नंबर दोबारा से एंटर कर देना है जिसको आप अभी ऐड करने की कोशिश कर रहे थे। तो यहाँ पर मैं दोबारा से वो एंटर कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने मोबाइल नंबर एंटर कर लिया है। अब आपको यहाँ पर दोबारा से नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमें OTP मिल चुका है, जो कि हमें उस एप्लीकेशन में नहीं मिल रहा था। तो यहाँ पर OTP हमें मिल गया है। चलिए मैं यहाँ पर OTP एंटर कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने OTP एंटर कर दिया है। OTP एंटर करने के बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। ये हमारे Instagram लाइट वर्जन से ही ऐड हुआ है। चलिए अब मैं आपको Instagram के फुल वर्जन वाले एप्लीकेशन में भी चल के दिखा देता हूँ। ओके, यहाँ पर मैं आ गया हूँ। इसको मैं थोड़ा सा रिफ्रेश करता हूँ। ओके, यहाँ पर देखिए मेरा जो मोबाइल नंबर है वो मेरे इस अकाउंट में ऐड हो चुका है, जो कि अभी तक ऐड नहीं हो रहा था क्योंकि OTP नहीं आ रहा था। तो इस तरीके से आप OTP के प्रॉब्लम को सॉल्व करके अपने Instagram अकाउंट में मोबाइल नंबर को चेंज कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।